तो आज हम यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं realme buds air to के साथ realme buds air three S को। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए कंपैरिजन शुरू करते हैं। यहाँ पे जो है ये दोनों का प्राइस काफ़ी ज़्यादा सिमिलर निकल कर के आया है मार्केट के अंदर, और यहाँ पे जो है लोग मुझे काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछ रहे हैं इंस्टाग्राम डी एम के अंदर और कमेंट सेक्शन के अंदर कि इन दोनों में से आपको यहाँ पे कौन सा खरीदना चाहिए और यहाँ पे एक कंपैरिजन करना चाहिए इन दोनों का। तो ये रहा कंपैरिजन। सबसे पहले यहाँ पे जो है बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक अलग है। यहाँ पे realme का buds air to जो है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार के डिज़ाइन के साथ आता है, जो कि काफ़ी एक रिफाइंड और काफ़ी एक प्रीमियम डिज़ाइन मुझे लगता है। यहाँ पे डेफिनेटली काफ़ी दिनों से इसे यूज़ किया जा रहा है और यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस वगैरह आ चुके हैं। यहाँ पे मैंने ये ईयरबड जो है अपने दोस्त को दे दिया है यूज़ करने के लिए, तो वो जो है रेगुलरली इसे यूज़ कर रहा है। यहाँ पे काफ़ी सारे स्क्रैचेस वगैरह आ चुके हैं, लेकिन अभी भी इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो एकदम ही दमदार चल रही है, कोई भी यहाँ पे जो है दिक्कत नहीं है बिल्ड क्वालिटी के साथ। डेफिनेटली इसका जो है हिंज थोड़ा सा यहाँ पे लूज हो गया है, लेकिन यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी अभी भी काफ़ी सही है। लेकिन वहीं पे बात करूँ यहाँ पे realme buds air three S की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ नया कुछ अलग डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ ट्रांसपेरेंट सा जो है ढक्कन दिया गया है, अंदर की तरफ कुछ इस प्रकार का आपको जो है यहाँ पे ईयरफोन्स दिए गए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगते हैं देखने में। लेकिन इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गई है as compare to realme buds Air two. यहाँ पे जो है डेफिनेटली प्लास्टिक की जो क्वालिटी है वो ज़्यादा इंप्रूव्ड है। ऊपर का जो ढक्कन है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा सही है और यहाँ पे जो लुक्स है, जो डिज़ाइन है वो आप यहाँ पे देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा इंप्रूव हो गया है। लेकिन यहाँ पे जो है इस वाले को आप यहाँ पे एक हाथ से ऐसे खोल सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट है। लेकिन यहाँ पे जो है इसको आपको दो हाथ से खोलना पड़ेगा कुछ इस प्रकार से। लेकिन वहीं पे बात करूँ ईयरबड्स की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों का ईयरबड्स जो है उनके डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गए हैं। तो आपको यहाँ पे जिसका भी डिज़ाइन पसंद आता है आप उसको यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। वैसे मेरी बात करूँ तो मुझे जो है यहाँ पे realme buds air to का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगता है as compare to Air three S का, क्योंकि यहाँ पे जो है ये काफ़ी ज़्यादा छोटा है और साथ ही साथ यहाँ पे जो है ये आपके कानों में अच्छे तरीके से फिट तो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे उतना ज़्यादा मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता ये ईयरबड। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है मैं इस मामले में realme buds air to को चुनना चाहूँगा कंफर्टेबिलिटी के मामले में। कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पे आपको realme buds air to के अंदर ब्लूटूथ फाइव डॉट टू मिलता है गूगल फास्ट पेयरिंग के साथ, तो काफ़ी फटाफट ये जो है कनेक्ट हो जाता है फ़ोन के साथ। लेकिन वहीं पे जो है buds air three S में आपको ब्लूटूथ फाइव डॉट थ्री मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है उतना फास्ट पेयरिंग नहीं है, मतलब यहाँ पे कोई भी तरीके का गूगल फास्ट पेयरिंग नहीं दिया गया है। स्टिल यहाँ पे जो है दोनों की भी पेयरिंग काफ़ी अच्छी और काफ़ी फास्ट है। लेकिन वहीं पे यहाँ पे जो है बाजी मार जाता है realme buds air three S, क्योंकि यहाँ पे इसमें आपको डुअल कनेक्टिविटी देखने को मिलता है। आप इसमें जो है दो डिवाइसेस को कनेक्ट कर सकते हैं एक ही टाइम के अंदर। तो यहाँ पे जो है ये चीज़ आपको नहीं देखने को मिलती एयर टू में, जो कि थोड़ी सी मिसिंग है। लेकिन यहाँ पे डेफिनेटली Air three S जो है आगे निकल जाता है डुअल पेयरिंग के साथ। साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे जो है ड्राइवर साइज बता देता हूँ। Realme buds Air two में आपको जो है दस एम एम के ड्राइवर्स मिलते हैं, वहीं पे थ्री एस में जो है आपको ग्यारह एम एम के ड्राइवर्स मिलते हैं। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी ड्रास्टिकली चेंज हुआ है, क्योंकि यहाँ पे एयर टू जो है काफ़ी पहले लॉन्च हुआ था, यहाँ पे जो है पिछले साल लॉन्च हुआ था realme buds Air two। तो उसके मामले में यहाँ पे अभी जो है realme buds three S जो है अभी हाल ही में ही लॉन्च हुआ है कुछ ही दिनों पहले। तो डेफिनेटली इसकी जो साउंड क्वालिटी है मुझे ज़्यादा अच्छी लग रही है, क्योंकि यहाँ पे क्लैरिटी काफ़ी बढ़िया है, बेस काफ़ी अच्छा है as compare to Air two. लेकिन अगर आपको यहाँ पे ज़्यादा बेस पसंद है, ज़्यादा आपको बूम बूम वाली बेस सुनने को अच्छा लगता है, तब आप यहाँ पे जो है एयर टू के साथ जा सकते हैं। एयर टू की भी साउंड क्वालिटी अच्छी है, लेकिन यहाँ पे क्लैरिटी जो है वो काफ़ी हद तक मिसिंग है। तो डेफिनेटली साउंड क्वालिटी के मामले में जो है क्लियर विनर मैं निकालना चाहूँगा realme buds three S को। बात करूँ एक्स्ट्रा फीचर्स की तो यहाँ पे realme buds Air two के अंदर आपको I P x five की रेटिंग मिलती है, वहीं पे Air three S के अंदर भी आपको I P x five की रेटिंग मिल जाती है। लेकिन यहाँ पे जो है आपको Air three S के अंदर डुअल पेयरिंग मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। वहीं पे आपको जो है Air two के अंदर जो है कोई भी तरीके का डुअल पेयरिंग नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है दोनों में ही गेमिंग मोड मिल जाता है। गेमिंग मोड जो है यहाँ पे दोनों में काफ़ी अलग है। यहाँ पे जो Air three S है इसमें आपको सिक्सटी नाइन एम एस की लो लेटेंसी मिलती है, वहीं पे आपको buds Air two में जो है अट्ठासी एम एस की लो लेटेंसी मिलती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Air three S जो है वो ज़्यादा आगे निकल जाता है डेफिनेटली। लेकिन यहाँ पे जो है टू एस के अंदर आपको एक काफ़ी तगड़ा चीज़ देखने को मिलता है जो कि है इन ईयर डिटेक्शन। यहाँ पे जैसी आप इनके ईयरबड्स को जो है कान से बाहर निकालेंगे तो आपका जो गाना है वो यहाँ पे पॉज हो जाएगा। जैसे कि आपने बताऊँ यहाँ पे आप इसे पहने हुए हैं तो यहाँ पे जो है गाना चल रहा है, लेकिन जैसे आप इसको कान से निकालेंगे आपका गाना जो है ऑटोमेटिकली पॉज हो जाएगा और जैसे आप वापस पहन लेंगे तो गाना जो है वापस से प्ले हो जाएगा। तो ये डेफिनेटली एक काफ़ी बढ़िया चीज़ निकल करके आती है और ये वाला फीचर जो है यहाँ पे realme buds Air three S में मिसिंग है। और यहाँ पे इन ईयर डिटेक्शन के साथ साथ आपको यहाँ पे A N C active noise cancellation भी देखने को मिलता है realme buds Air two S के अंदर, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ लगती है। इस प्राइस पॉइंट के अंदर आपको ए एन सी मिल रहा है, लेकिन डेफिनेटली ये चीज़ कंसिडरेशन में रखना, ये चीज़ ध्यान में रखना कि यहाँ पे जो है इसका जो ए एन सी है वो एकदम बवाल काम तो नहीं कर देगा, क्योंकि यहाँ पे जो है एक साल पुराना है, तभी के टाइम पे ये चीज़ अच्छा हुआ करता था, लेकिन यहाँ पे इससे ज़्यादा अच्छे ए एन सी वाले टी डब्ल्यू एस अब मार्केट में आ चुके हैं। तो डेफिनेटली इसका जो ए एन सी है वो उतना अच्छा नहीं है। पंखे वगैरह का जो आवाज़ है, एसी का जो आवाज़ है, वो यहाँ पे ये कैंसिल कर देता है। लेकिन अगर आप इसे फ्लाइट में पहनने की कोशिश करेंगे तो फ्लाइट का आवाज़ ये कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ पे फिर भी इस प्राइस पॉइंट पे आपको ए एन सी मिल रहा है, वही बड़ी बात है। वहीं पे यहाँ पे आपको कोई भी तरीके का नॉइस कैंसिलेशन देखने को नहीं मिलता है buds air three के अंदर। बात करूँ यहाँ पे बैटरी की, तो यहाँ पे जो है बैटरी कैपेसिटी बता देता हूँ। दोनों में ही आपको यहाँ पे फोर सिक्सटी एम एच की बैटरी मिलती है केस और ईयरबड्स दोनों का मिला करके। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर मैं बात करूँ मेरे एक्सपीरियंस की बैटरी बैकअप के मामले में, मुझे जो है ड्रास्टिकली जो है परफॉर्मेंस में, बैटरी परफॉर्मेंस में जो है डिफरेंस देखने को मिला है। Realme buds three S जो है वो डेफिनेटली ज़्यादा अच्छी बैटरी बैकअप देता है केस के साथ और ईयरबड्स के साथ as compare to Air two S, क्योंकि यहाँ पे एयर टू एस एक साल पुराना है तो यहाँ पे इसकी ऑप्टिमाइजेशन उतनी अच्छी नहीं है एयर थ्री एस जितनी। यहाँ पे जो है एयर थ्री एस के अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से जो है बैटरी बैकअप या फिर मैं कहूँ बैटरी लाइफ को जो है ऑप्टिमाइज किया गया था। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है विनर बैटरी के मामले में निकल करके आता है realme buds air three S. लेकिन वहीं पे बात करूँ चार्जिंग की, दोनों में ही आपको यहाँ पे टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे दोनों को ही फुल चार्ज करने के लिए आपको दो घंटे का टाइम लग जाएगा। लेकिन दोनों में ही आपको यहाँ पे फास्ट चार्जिंग मिल जाती है। दोनों को ही अगर आप यहाँ पे दस मिनट के लिए चार्ज करते हैं तो आपको यहाँ पे दो घंटे का प्लेबैक टाइम मिलेगा। देख सकते हैं आप यहाँ पे फास्ट चार्जिंग के मामले में भी काफी हद तक दोनों सिमिलर से हैं। माइक्रोफोन की बात करते हैं तो यहाँ पे जो है दोनों का ये रहा माइक्रोफोन टेस्ट। आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि इसका माइक्रोफोन ज़्यादा अच्छा लग रहा है आपको। मुझे यहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगा है realme buds air to का माइक्रोफोन।
तो अभी भी जो आवाज़ सुना यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है realme buds air three S के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है आपको सुन करके जज करना है कि कैसे माइक्रोफोन आपको मिल रही है realme के तरफ से realme buds air three S में। यहाँ पे जो है मैंने फैन और एसी दोनों चालू रखा है, तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि इसका माइक्रोफोन कैसा काम कर रहा है। तो ये था माइक्रोफोन टेस्टिंग इंडोर कंडीशन के अंदर, और यहाँ पे जो है कुछ इस प्रकार का आपको माइक्रोफोन मिलता है realme buds air three S के अंदर। तो अभी भी जो आवाज़ सुना है यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है realme buds air two के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है realme buds air to जो है एक साल पुराना है, लेकिन फिर भी आप इसका माइक्रोफोन सुन करके डिसाइड कर सकते हैं, माइक्रोफोन टेस्टिंग सुन करके डिसाइड कर सकते हैं कि कैसा आपको इसका माइक्रोफोन मिल रहा है। यहाँ पे मैंने फैन और एसी दोनों चालू रखा है, तो आपको यहाँ पे सुनना है कि कितना बैकग्राउंड नॉइस ये जो है कैंसिल आउट कर रहा है और मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, सब कुछ आप यहाँ पे सुन सकते हैं।
तो ओवरऑल अगर मैं एक कंक्लूजन निकालना चाहूँ कि इन दोनों में से आपको यहाँ पे कौन सा खरीदना चाहिए, तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको जो है डिसाइड करना पड़ेगा कौन सा फीचर आपको चाहिए, क्या आपको यहाँ पे ए एन सी चाहिए, क्या आपको यहाँ पे इन ईयर डिटेक्शन चाहिए, और क्या आपको यहाँ पे जो है एक कॉम्पैक्ट सा या फिर यहाँ पे आपको ज़्यादा कंफर्टेबल टी डब्ल्यू एस चाहिए। तो आप यहाँ पे जा सकते हैं realme buds air to के साथ। एक साल पुराना होने के बाद भी जो है यहाँ पे ये काफ़ी तगड़े फीचर्स ऑफर करता है अभी भी मार्केट के अंदर। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना कि यहाँ पे इसकी बैटरी बैकअप उतना अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज नहीं किया गया है। बाकी गेमिंग वगैरह आप इसमें भी कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर आपको एक लेटेस्ट टी डब्ल्यू एस चाहिए, एक थोड़ा सा मॉडर्न डिज़ाइन वाला टी डब्ल्यू एस चाहिए, तो डेफिनेटली आप इसकी तरफ जा सकते हैं। लेकिन ध्यान में रखना कि इसमें आपको कोई भी एडवांस फीचर्स जैसे कि ए एन सी या फिर इन ईयर डिटेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। इसमें जो है गेमिंग मोड अच्छा मिल जाता है, बैटरी बैकअप अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज़ करी गई है और डिज़ाइन भी आपको मैंने दिखा दिया, जैसे कि नथिंग का जो है यहाँ पे आपको डिज़ाइन मिलता है वैसे ही आपको यहाँ पे डिज़ाइन दिया गया है। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि क्या आपको जाना है, ज़्यादा फीचर्स की तरफ जाना है या फिर आपको ज़्यादा जो है डिज़ाइन की तरफ जाना है। बाकी इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।